इत्तिहाद नियूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा तो किस कदर हम अखला की तौर पर हर रोज गिरते जा रहे हैं ऐसा लगता है कि यह हालात तो आने ही हैं हमने काउन से कसर छोड़ रखी है जो अलाग की रहमत नुसरत हम पर नाजिल हो जाए इल्मी दानी शुर, समाजी खित्मतगार, कव्मी रहबर, दीनी रहबर, सब के सब ये की सब में खड़े नजर आते हैं मुसल्मानों की कोई तर्वियत हुई नजर ही नहीं आती है और जब मुसीवत आती है तो जायजा लेना शुरू करते हैं मशवरे और दीनी मुझाखरे करने लगते हैं मुहले की जमातों का तो कोई फुर्चाने हाल होता नहीं एक मुहले में चार मजजीद रह दिया तो चारू की फिक्र सोच और मसलक एक दूसरे से मेल नहीं खाते हाल ही में देली फसादात हुए जिसमें पचास से जायद लोग मारे गए जिसमें हिंदू मुसल्मान दो नह खासकर मुसल्मानों के अमलाग जलाए गए यहां तक उर्दू स्कूलों को भी जलाया गया कई सारे स्कूली बच्चे लड़किया आज भी गायब है लापता है यह कोई चूपी वी बात नहीं है इसके पीछे संग परीवार का ही हाथ था पर गिराफतार तो शारुक और ताह करने वाले मुसल्मानों के पास 70 साल थे पर हमने इसे आपसे एक तलाफा जमातों में तफरका एक दूसरे का काफिर कहने में ही हमने बरबाद किये और आज हालात किस कदर हमारे सामने आन खड़े हैं सभी जानते तो इनी फसादों में कुछ ऐसे वाकिया भी हुए इससे भ जब यह है कि शादी पहले तय हुई थी और फसाद हुआ और शादी का सभी सामान फसादियों ने लूट लिया जब दुले वालों को पता चला कि दुलन के घर वालों का सारा सामान लूट लिया गया तो बाराद को लाने से इंकार कर दिया गया कहने का मतलब यहा है कि जब ऐसे मुझीबत के वक्त में भी एक दूसरे का साहरा बनने के बजाए फसाद में सब कुछ जला दिया यहाद सुनकर बारात को लोटाना कहां तक सही है कैसे हो गए आज के मुसल्मान क्या यही तर्वियत इसलाम देता है खेर यहाद भी खुश है इंग बात रही कि अल्ला के एक और बंदे ने शादी के लिए इकरार किया और फसाद में जखमी जिस अस्पिताल में जेर इलाज थे वही पर शादी के तैयारिया हुई लहाजा शादी के कार्ड में जिसका नाम था वह कोई और था खेर माचरे में बढ़ती बुराई पर जमातों के जिम्मेदार महले की जमातों की नजरे होना भी जरूरी है पर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि शेहर के कोई मरकजी जमात ही नहीं होती है अगर होती है तो अस्तलाफात का शिकार होती है महले में नौजवानों पर रंकूच नहीं लगा जाता जिसका नतीजा यह होता है कि महले में बुराई आम होने लगती है खासकर आज का नौजवान किसी की सुनना नहीं चाहता, पहले ऐसा दोर भी देखा जाता था, जब जमाद का कोई बुजर्ग शक्स मौले से गुजरता था, तो आदा बैतराम के साथ नौजवान चिप जाया करते थे, अब इन नौजवानों को देखकर ही जमाद के लोगों क चिपने की नौबतान पड़ी है, घरों में भाई भाई इसे महबत नहीं, बच्चे वालिदें की कदर नहीं करते, तो आए दिन लड़के लड़कियों के कारणा में किस से सुनने मिलते हैं, आखिर इन तमाम मामलात के लिए जमेदर काउन है, नशाखोरी आम होती जारी है गांजा फरुक्त करने वालों के फैरिस तवील होती जारी है, और बदकिसमती से हमारे ही माशरे के नौजवान हैं, अब बताओ जिस कदर मिलत निशाने पर है, क्या किरदार निभा पाएंगे यह नौजवान, दूसरी तरफ लड़कियों पर भी नजर रखने से वालिदे को हम अंजान दे रहे हैं, आखर जिल्लत हमारे हातों के कमाई तो नहीं हराम हलाल का लिहाज के वगर पागल कुतों की तरह दुनिया के पीछे पड़े हैं, हमें यहाँ ख्याल भी नहीं रहा कर दौलत के नशे में हराम की कमाई से आउलाद की परवरिश कर रहे हराम के मुझाहिद, शोहदा, सौलहीन के रास्ते पर चलना चाहती है, तो वालिदें की जिम्यदारी है के हलाल रिस्क परवरिश करें और इनकी बदर हुनें के रास्ते से तर्वियत दें, आखरत का तसवर और इस पर इस कदर यकीन रहे के कुनाह से पहले अल्ला का खयाल रहे, को फिल्मी सितारों और टीवे एक्टरस की, फहच दुनिया से दूर पाकिज़ा दामन और माओं की और उन माओं की तरह बनाने की कोशिश करें, जिनके कोक से इसलाम के दाई और मुझाहिद पैदा हुए, अगर हम आज भी ना जागे तो वह वक्त दूर नहीं के दुनिया में जिलत, रुस्वाई और आखरत की नाकामी अलग हमारे इस्से में होगी, खैर इसलाम जिन्दाबाद था और जिन्दाबाद रहेगा, अगर आज हमने दिनी जिम्मदारियां नहीं निवाई तो हमारी जाज़ा दूसरे कोम को खड़ा कर दिया जाएगा, और यह वहाँ हम से बहतर दिनी खिद्मात को अंजाम देंगे, लिहाज़ा हम हमारी आउलाद की सही तर्वियत देता का हमें आने वाली नसल यह ना कह सके कि हम से पहले वालों ने हमारे लिए कुछ भी ना किया, इसलिए अलमा इकबाल मुसल्मानों की शांदार तारिक की तरफ इशारा क कारी की तरफ इच्छ की तरफ दूब के लिए यहाज़ा बटार की तरफ दूब का अने वाज़ा जासरा की।